हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I think fit होंगे, फाइन होंगे। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक और स्वागत है एक बार फिर से आप सभी भारत के फ्यूचर डॉक्टर्स का। तो, तो बच्चों को जितना हेडेक जो है रिजल्ट को लेकर नहीं है या अभी तक एग्ज़ाम को लेकर नहीं था, उससे कहीं ज़्यादा हेडेक है बच्चों को सेकेंड फेज़ के रजिस्ट्रेशन फॉर्म को लेकर। बहुत से बच्चों ने अप्लाई कर दिया है, बहुत से बच्चे आज करेंगे या बहुत से बच्चे कल करने वाले हैं, लेकिन जो डाउट है वो सबसे ज़्यादा है वो एनटीए ने ही क्रिएट किया। पहली चीज़ डाउट आई थी जब फर्स्ट ईयर की मार्कशीट को लेकर थी, मैंने आपको बताया था कि आप कैसे फॉर्म सबमिट करें। फिर अभी जब लास्ट टाइम एनटीए ने नोटिस रिलीज़ किया कि आपकी लास्ट डेट है वो इंक्रीज़ कर दी गई है, और वहाँ उसने बताया कि नोटिस में कि इस बार आपकी जो ओएमआर है या फिर जो आपका स्कोर कार्ड होगा वो एनटीए आपके ऑफिशियल Email Id पर जो है मेल करेगा। अब यहाँ से डाउट्स बढ़ गया क्योंकि सभी बच्चों को पता है कि सेकेंड फेज़ में जो है इनरोल करना हर बच्चे के लिए कंपलसरी है। अगर वो ऐसा नहीं करता है तो उसका रिजल्ट एनटीए डिस्प्ले नहीं करेगा। लेकिन उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट ये आता है कि हम कैसे जानें कि जो हमारे Email Id है या Mobile Number है वो वेरीफाइड है, उसको एनटीए ने एक्सेप्ट कर लिया है। तो इस वीडियो में मैं आपके इस डाउट को क्लियर करने वाला हूँ। तो आइए चलते हैं ऑफिशियल साइट से और वहीं आपको बताते हैं हम देख कर कि क्या कुछ आप कैसे जानेंगे कि आपका फॉर्म सबमिट हो गया है और आपका रिजल्ट एनटीए डिस्प्ले करे।
सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने गूगल क्रोम पे जाना है और वहाँ पर आपको नीट की जो ऑफिशियल साइट है यानी NEET dot N T A dot N I C dot in, आप इसको ओपन करेंगे। अब वहाँ पर ऐसा दिखेगा, आप स्क्रॉल करेंगे नीचे, ठीक है। फिर यहाँ लिखा हुआ आप देख रहे हैं करेक्शन फेज़ टू, आप इसको ओपन करेंगे, ठीक है। अब आपको कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक है। फिर आप नीचे जाएंगे, यहाँ पर सब कुछ आप देख रहे हैं डिटेल। अब आपको यहाँ पर आपका application number, password, security pin submit करना है। जब आप इसको साइन करें तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा स्क्रीन पे, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ है कि आप जो है डाउनलोड करें कंफर्मेशन पेज, ठीक है। अब जब साइड में देखेंगे आप तो यहाँ लिखा हुआ है verify mobile number and email ID, तो आपका जो नंबर भी वेरीफाइड लिख कर आएगा और Email Id भी वेरीफाइड लिख कर आएगी। अगर ऐसा आपके स्क्रीन पे शो हो रहा है that means आपका जो रिजल्ट है या आपका जो ओएमआर है, आपकी जो आंसर की है, वो सब आपको डिस्प्ले एनटीए करेगा, आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। लेकिन यहाँ पर ऐसे बच्चे जिनके मोबाइल फ़ोन में या स्क्रीन पे ऐसा शो नहीं कर रहा है तो उनको क्या करना चाहिए मैं आपको वो बता देता हूँ। अब तो एक बार फिर से आप जैसे बैक जाएंगे और आप यहाँ पर सब कुछ फिल करेंगे, application number, password, security pin, आपके सामने फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना कि आपका जो Mobile Number वेरीफाइड लिखा हुआ है, बट जो Email Id है वो वेरीफाइड नहीं लिखी हुई है। तो जो ये ऑप्शन है वेरीफाइड Email Id, आप इसको ओपन करेंगे और फिर यहाँ पर आप अपना Email Id सबमिट कर देंगे। उसके बाद जब आप साइन करेंगे, रिफ्रेश करेंगे, तो यहाँ पर वो भी आपको जो है वेरीफाई दिखेगा, ठीक है। सो, अगर आप इतनी चीज़ें आपकी क्लियर हैं तो आपका रिजल्ट डिस्प्ले होगा, आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है और आप इजी वे में आगे चीज़ों में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। इसके अलावा एक्स्ट्रा कुछ नहीं है, आप बिल्कुल भी आगे के लिए परेशान ना हो। ओके, सो इस वीडियो में इतना ही।